मैं डाक्टर विजे कुंडल, हेड अफ डिपार्टमेंट मेडिसिन, गौर्वर्मेंट मेडिकल कॉलेज जमो सब सुनने वालों को मैं बताना चाहता हूँ कि वो है कोविड एप्रोप्रियेट बिहेवियर यहां तक हो सके गर से बाहर ना निकलें एक बात हम सब को याद रखनी है कि कोविड कभी चलके हमारे गर नी आएगा जब आएगा और हम उसको लेके बाहर से अपने गर आएंगे तो यहां तक हो सके यहां तक अवाइड हो सके गर से बाहर ना निकलें अगर किसी कारनवश आपको गर से बाहर निकलना पड़ता है तो आप गर से बाहर कदम रखने से पहले मास्क पहने और मास्क का इस्तेमाल जरूर करें जब तक हम सब मिलके इन चीजों का पालन नहीं करेंगे तो हम ये चेंड नहीं तोड़ सकते और सबसे बड़ा सुरक्षा कवच हमारा है वैक्सीनेशन जितने भी लोग हैं जल्दी से जल्दी अपनी वैक्सीनेशन करवाएं क्योंकि ये देखा गया है कि जो लोग वैक्सीनेटर हैं उनमें ये बिमारी कम होती है होती नहीं है अगर हो भी जाए तो उनको स्वीर डिजीज नहीं होती अब बात आई कि अगर किसी को कोविड के सिम्टम्स आयें तो क्या किया जाएं आम तोर पे देखा गया है कि कोविड के सिम्टम्स माइल्ड होते हैं बहुत से लोगों में और आज की तारीख में अगर किसी को माइल्ड सिम्टम्स हों सर्दी है जुकाम है हलकी फुलकी खांसी है तो जब भी पहला लक्षन आये तो सबसे पहली बात ये करनी है कि अपने आपको होम आईसोलेशन में रखें अपने आपको आईसोलेट करें और यहां तक हो सके गर के अंदर भी मास्क पहने ताकि अगर गर के अंदर बाकी लोग हैं तो उनका बचाव किया जा सके